क्या अजीत पवार को राकांपा यानी कि एनसीपी से बर्खास्त कर दिया जाएगा? नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9news में। मैं हूं आपके साथ श्रुति। और जिस तरह से महाराष्ट्र में सियासी घमासान चल रहा है, अब कोर्ट तक पहुंच गया है। बता दें आपको कि शनिवार की सुबह को देवेंद्र फडणवीस ने सीएम पद की शपथ ली, तो वहीं अजीत पवार ने यहां पर डिप्टी सीएम की शपथ ली, यानी कि उप मुख्यमंत्री के तौर पर अजीत पवार ने शपथ ली है। वहीं बता दें आपको कि ये मामला जो है वो कोर्ट तक पहुंच गया है। हमारे साथ इस प्रोग्राम में अमन जी है। अमन जी, स्वागत है आपका हमारे इस प्रोग्राम में। शरद पवार जो कि एनसीपी के प्रमुख हैं और इन्हीं के साथ ही उनके भतीजे अजीत पवार ने उनसे बगावत की है, क्या कहेंगे आप?
जी, बिल्कुल। देखिए, पहली बात तो ये पारिवारिक मामला है, राजनीति का मामला तो है ही है, लेकिन जिस तरह से आपस में अंतर्कलह नज़र आ रहा है, वो ये इसको बात, बात को लेकर भी आ रहा है कि जो परिवार है उसमें मुझे क्या पद मिलना चाहिए, मेरा मेरे लिए प्रमुख जो होना चाहिए वो पद आना चाहिए। लेकिन अजीत पवार कहीं ना कहीं ये देख रहे हैं कि जिस तरह से लगातार सुप्रिया सुले जो उनकी बेटी हैं वो लगातार हावी हो रही हैं, तो हो सकता है कि मेरा आने वाले दिनों में पार्टी में ज़्यादा जो महत्व है वो ख़त्म हो जाए। और साथ में इसको लेकर भी दलील उनकी है कि जो फैसले आ रहे हैं, जो बातें आ रही हैं, वो यानी कि शिवसेना और बीजेपी और कांग्रेस, शिवसेना कांग्रेस और जो एनसीपी मिलकर सरकार बनाने की जो बात कर रही है वो तर्कसंगत नहीं है, इसीलिए वो उस नाते बीजेपी को, को समर्थन दे रहे हैं। और इक्यावन विधायकों का जो उन्होंने बोला है कि मेरे साथ वो शामिल हैं, लेकिन कई विधायक टू वापस जो शरद खेमे में आ गए हैं, तो आखिर वो किस नाते ये कह रहे हैं कि मेरे साथ इतने विधायक हैं। और साथ में शरद पवार की तरफ से भी लगातार ये कोशिश हो रही है कि अजीत पवार को मनाया जाए, लगातार उनसे संपर्क करने की कोशिश हो रही है। तो ये जिस तरह से बगावत करके वो पार्टी से बाहर गए, बगावत करके जो वहाँ से निकले हैं और लगातार बीजेपी के संपर्क में आकर उनकी सरकार बनवाई है, तो ये एक बड़ा धोखाधड़ी का मामला बता रहे थे शरद पवार। ये तक कहा जा रहा था शिवसेना की तरफ से कि ये पीठ में छुरा छुरा झोंकने का काम, घोंपने का काम किया है। तो कुल मिलाकर ये माहौल पूरा जो बना है उसमें अजीत पवार से आखिर इतनी मिन्नतें क्यों हो रही हैं, लगातार उनको मनाने की कोशिश क्यों हो रही है और पार्टी से उनको बर्खास्त क्यों नहीं किया जा रहा है। इस तरह के लगातार जो दल हैं, लगातार जो लोग हैं वो भी ये बात कहते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन फिलहाल ऐसा कुछ होता हुआ नजर नहीं आ रहा क्योंकि लगातार उनको मनाने की कोशिशों में जो एनसीपी जुटी हुई है। तो कुल मिलाकर अब ये जो मामला है और ज़्यादा पेचीदा होता चला जा रहा है।
यहाँ पर यही सवाल बनता है ना कि अजीत पवार को बर्खास्त क्यों नहीं किया जा रहा है, उन्हें मनाने की कोशिश क्यों की जा रही है?
जी बिल्कुल वही जी, जाहिर सी बात है श्रुति, और ये बात लगातार अब उठती हुई नजर आ रही है कि आखिर भाई इतना बड़ा कदम उन्होंने अगर बिना पूछे उठाया है, यानी कि बगावत के सुर उनके अंदर से नजर आए हैं, तो आखिर पार्टी उनके खिलाफ कोई कड़ा एक्शन क्यों नहीं ले रही है?
जी।
और क्या मजबूरी तो नहीं है कहीं अंदर खाने में कुछ, और क्या कुछ मंजूरी तो नहीं है अंदर खाने में कि शरद पवार की तरफ से कहीं कुछ हाँ हो या उन्हीं की तरफ से कुछ ये शय देने की, की बात हो।
जी।
तो बिल्कुल इस तरह के जो कयास हैं, अंधेरे में तीर तमाम लोग चलाते हुए नजर आ रहे हैं और अलग अलग बातें कहते हुए नजर आ रहे हैं, लेकिन सच्चाई क्या है ये अजीत पवार और शरद पवार ही जानते हैं। लेकिन फिलहाल जब सदन में जब इसको लेकर जब बहुमत का की परीक्षा होगी, अग्नि परीक्षा होगी, उस समय क्या सारे विधायक समर्थन में आएंगे, सारे विधायक के खिलाफ हो जाएंगे, ये कहीं ना कहीं मामला भी फंसा हुआ है। और कुल मिलाकर बीजेपी की सरकार जो है वो फिलहाल अधर में लटकी हुई से नजर आ रही है।
लेकिन कार्यभार जो है कहा जा, कहा जा रहा है कि देवेंद्र फडणवीस ने संभाल लिया है।
जी।
क्या लगता है इन सब जब ऐसा यहाँ पर माहौल बना हुआ है तो ऐसे में आ, उनका कार्यभार संभालना क्या सही था?
जी, वो तो जायज़ ही है, वो कानूनी प्रक्रिया के तहत है और बिल्कुल संभाल लिया है बिल्कुल, लेकिन फ्लोर टेस्ट कराना पड़ेगा आपको, बहुमत सिद्ध करना पड़ेगा, साबित करना पड़ेगा।
जी। जी।
अगर बहुमत साबित आप नहीं कर पा कर पाते हो तो बिल्कुल आपकी सरकार गिर जाएगी, आपकी सरकार सत्ता से बाहर हो जाएगी। तो वही बात हो रही है कि उसको लेकर लगातार जो एनसीपी कह रही है कि हमारे पास जो है इक्यावन से बावन तिरपन जो लोग हैं हमारे पास में है, वहीं जो अजीत पवार है वो अपनी चिट्ठी देते हैं कि तिरपन लोग मेरे पास हैं। तो ये आखिर कौन किसके पास है, किसके खेमे में है, ये अभी जल्दबाजी हुई कहना पुख्ता तौर पर, लेकिन हाँ मिला जुला कर ये ज़रूर कहा जा सकता है कि जो महाराष्ट्र की राजनीति है उसमें अभी बहुत कुछ आना बाकी है, बहुत सारे दांव पेच देखना बाकी है। लेकिन हाँ, कुल मिलाकर पूरे मामले में शरद पवार का रुख भी मिला जुला सा नज़र आ रहा है। कभी तो वो एकदम तल्ख हो जाते हैं, कभी वो अपने भतीजे को मनाने की कोशिश में जुटे हुए नजर आते हैं। तो क्या उनका कड़ा रुख रहेगा, क्या उनका नरम रुख रहेगा, क्या वो भतीजे को मना पाएंगे, क्या उसको पार्टी निकालेंगे, इसको लेकर लगातार जद्दोजहद जारी है और लगातार मीडिया में ये सब बातें चल रही हैं, सियासी गलियारों में ये बातें चल रही है कि जब अजीत पवार ने आखिर इतना बड़ा कदम उठाया है तो क्यों उनको पार्टी नहीं निकाल रही है, क्यों उनको मनाने की कोशिश में लगी हुई है, और क्या अजीत पवार वापस आएंगे? क्या अजीत पवार के पास ऐसा तो नहीं है कि 40 से 50 जो विधायक उनको समर्थन उनके पास में हो और वो अभी बताना नहीं चाह रहे हो, तो या ये सब बातें हैं।
जी।
और कुल मिलाकर शरद पवार के साथ में बहुत सारे लोग नज़र तो आ रहे हैं, लेकिन क्या ये नज़र आते रहेंगे और क्या ये लोग उधर नहीं जाएंगे, ये श्योरिटी नहीं है।
जी।
लेकिन हाँ।
क्योंकि देखा जाए तो शरद पवार के खेमे में कहा जा रहा है कि सारे विधायक आ चुके हैं, तो आखिर किस तरह से बहुमत साबित करेगी अब बीजेपी?
जी। जाहिर सी बात है, और ये सबसे बड़ी बात है कि सारे विधायक अगर शरद पवार के खेमे में हैं, शरद पवार के पास आ गए हैं, तो फिर अजीत पवार कैसे समर्थन दिया है उनको बीजेपी को, और बीजेपी ने कैसे उनकी बात मान ली है, और क्या जब फ्लोर टेस्ट होगा और ये बहुमत साबित नहीं कर पाएगी बीजेपी और ये अजीत पवार मिलकर, तो क्या उनकी जगह हसाई नहीं होगी, क्या उनको लगातार ट्रोल नहीं किया जाएगा सोशल मीडिया पर, और क्या जो क्रेडिबिलिटी बनती है या जो एक जिम्मेदारी बनती है लोकतंत्र के, के प्रति जवाबदेही बनती है, उससे बच पाएंगे फिर बीजेपी?
जी।
तो ये तमाम सारे ऐसी बातें हैं जो जवाब बीजेपी को ही देना होगा, अजीत पवार को ही देना होगा। लेकिन फिलहाल जो मसला रुका हुआ है, जो फंसा हुआ है, वो यही फंसा हुआ है कि क्या अजीत पवार का होगा भविष्य, किस तरह से वो अपना आने वाला देखेंगे, और क्या एनसीपी में वापसी होगी या फिर उनको एनसीपी से बर्खास्त कर दिया जाएगा।
जी हाँ, बीजेपी के पास अब अग्नि परीक्षा है बहुमत साबित करने को लेकर। यहाँ पर अभी बहुमत साबित कर, जब बीजेपी कर पाएगी तभी यहाँ पर सरकार बनी रहेगी। आपको बता दें कि यहाँ पर अभी शरद पवार का ये कहना है कि जो विधायक हैं वो उनके साथ में हैं, लेकिन अजीत पवार के पास भी विधायक हैं। किस तरह से बातें हो रही हैं खुलकर सामने आएंगी आपके पास, और जैसे ही सामने आती है हम आपके पास जानकारी ज़रूर पहुंचाएंगे। और आपको ये जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बता सकते हैं।